Hello everyone, welcome back to my channel. CEO सबसे कह रहे थे कि सेचुन ने जो रायता फैलाया है उसे तो मैं समेट लूँगा, पर अगर तुम में से कोई भी दूसरी बार पकड़ा गया डेट करते हुए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अगर तुम्हें इस कंपनी में काम करना है तो डेटिंग अलाउ नहीं है। ये सुनकर सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। सुरिम अपनी ग्रैंडमा के साथ मार्केट आई थी तो कुछ स्टूडेंट सुरिम को देखकर कहते हैं कि अरे ये तो वही लड़की है ना जिसका चानियंग के साथ चक्कर चल रहा है, ये तो कितनी अगली और शॉर्ट है, पता नहीं खुद को क्या समझती है कि चानियंग उसे पसंद कर लेगा। सुरिम ने उनकी बातों को सुन लिया था तो वो ग्रैंडमा को वहाँ से लेकर जाने लगती है। ग्रैंडमा कहती है कि मेरा फ़ोन वहीं पर ही छूट गया है तो मैं अभी लेकर आई। ग्रैंडमा वापस आती है एंड उन बच्चों से कहती है कि तुम्हारे मन में जो आएगा वो तुम बोलोगे कि तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें ये सिखाया है। दादी माँ तो उन सारे स्टूडेंट की अच्छी खासी क्लास लगा देती है तो वो सारे स्टूडेंट ग्रैंडमा से डरकर वहाँ से चले जाते हैं। सुरिम ने भी दादी माँ को यह सब कुछ करते हुए देख लिया था तो पहले उसे थोड़ा गुस्सा आता है, पर बाद में वो कहती है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना, आज आप मेरी वजह से फंस गई। आगे वो दोनों घर वापस आ जाती है। ग्रैंडमा सुरिम को बहुत सारी चीज़ें बांध कर दे रही थी क्योंकि आज से सुरिम को डॉम में रहने के लिए जाना था। आगे सियोन, सुरिम और जिनवू तीनों ही लोग अपना सामान बांध कर डोम में रहने के लिए चले जाते हैं। यहाँ आकर सुरिम अपना सामान अनपैक कर रही थी। दूसरी तरफ दादी माँ जब काम कर रही थी तो उसे धूप के कारण डिजीनेस फील होती है एंड वो वहीं पर ही बेहोश हो जाती है। सुरिम को जब ये बात पता लगती है तो वो भागी हुई ग्रैंडमा को देखने के लिए आती है। डॉक्टर कहते हैं कि उसे लो ब्लड प्रेशर के कारण शॉक लगा है, चिंता की कोई बात नहीं है, थोड़ी देर आराम करेगी तो वो ठीक हो जाएगी। पर सुरिम उसे ऐसा लगता है कि ग्रैंडमा की ऐसी हालत का कारण वही है। तभी ही वहाँ पर हानग्योल आता है। सुरिम रो रही थी तो हानग्योल उसे संभालता है। जब सुरिम सो जाती है तो हानग्योल बाहर आता है। चानियंग वहीं पर ही बैठा था तो हानग्योल उसे कहता है कि तुम चले जाओ, सुरिम के साथ हॉस्पिटल में मैं रुकता हूँ। तो चानियंग कहता है कि इसकी ज़रूरत नहीं है, तुम चले जाओ, मैं रुकता हूँ। ये दोनों ही यहाँ पर इसी बात के लिए लड़ने लगते हैं। तो मैनेजर आकर कहती है कि तुम दोनों लड़के यहाँ से चले जाओ वरना फिर कोई स्कैंडल बन जाएगा। सुरिम के साथ आज रात मैं यहाँ पर रुकती हूँ। अगले दिन ग्रैंडमा की तबीयत अच्छी थी तो सुरिम डोम में वापस आ जाती है। उसे हनग्योल का कॉल आता है। हनग्योल कहता है कि कल रात तुम ठीक तरह से नहीं सोई तो आज अच्छी तरीके से सो जाना। सुरिम उसे कहती है कि तुम मुझसे बात करो ना, अगर तुम्हारी आवाज़ मैं सुनूंगी तो मुझे अच्छी नींद आएगी। तो वो बातें करने लगता है। यहाँ पर वो सिह्युन और मैनेजर की लव स्टोरी के बारे में उसे बता रहा था, पर थोड़ी देर के बाद वो देखता है कि सुरिम सो चुकी है। अगले दिन से ही सुरिम ने स्केचबुक के लिए रिहर्सल करना स्टार्ट कर दिया था।
पर तभी ही वहाँ पर मैनेजर आकर कहती है कि सीईओ का ये ऑर्डर है कि तुम चानयंग का गाना नहीं पर हानग्योल ने जो गाना बनाया है वो गाओ, क्योंकि ये शो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब ये ऑर्डर सीईओ की तरफ से था तो इन लोगों को ये बात माननी पड़ती है। रात में हानग्योल जब अपने घर पर जा रहा था तो यूना उसे कहती है कि क्यों ना मैं तुम्हें घर पर छोड़ दूँ, तो वो कहता है कि नहीं, मैं कैब बुक कर लूँगा। यूना कहती है कि सुरीम की वजह से हानग्योल तुम काफ़ी ज़्यादा बदल गए हो, तो हानग्योल कहता है कि हाँ तुमने ठीक कहा। पहले मुझे रिलेशन में ऐसा लगता था कि अगर मैं किसी से प्यार करता हूँ तो मुझे इक्वल गिव एंड टेक नहीं मिलेगा, पर सुरीम के साथ मुझे कभी भी ऐसा नहीं लगा। मुझे हमेशा ये लगता है कि मैं जितना दूंगा उससे कहीं ज़्यादा मुझे मिलेगा। ऐसी लड़की को मैं कभी निराश नहीं कर सकता। ये सुनकर तो भाई यूना का चेहरा देखने लायक था। कुछ दिनों के बाद स्केच बुक की दसवीं एनिवर्सरी आ जाती है। इसमें सुरिम हानग्योल का गाना गाती है तो चानयंग को गुस्सा आता है। हानग्योल कहता है कि देखो इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है, मुझे ये पता ही नहीं था कि वो मेरा गाना गाने वाली है। चानयंग सीईओ से कहता है कि आपने ऐसा क्यों किया, तो सीईओ से कहते हैं कि देखो ये शो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ऊपर से तुम्हारा गाना वो इतना अच्छा नहीं था तो मैंने सुरिम को हानग्योल का गाना दे दिया और तुम ना कभी हानग्योल का मुकाबला कर ही नहीं सकते। यह बात चानयंग के प्राइड पर लग जाती है। वो वहाँ से गुस्सा होकर चला जाता है। सभी लोग उसे रोकने की ट्राई करते हैं पर वो किसी की भी बात को नहीं सुनता। सुरिम की परफॉर्मेंस ख़त्म हो जाने के बाद क्रूड प्ले को स्टेज पर जाना था पर चानयंग ही नहीं था, तो उसकी जगह पर हानग्योल आ जाता है। चानयंग सुरिम को मिलने के लिए बुलाता है। जब सुरिम वहाँ पर आती है तो चानयंग उसे गले लगा लेता है, क्योंकि चानयंग को अभी किसी ऐसे इंसान की ज़रूरत थी जो कि पूरी तरीके से उस पर भरोसा करता हो। सुरिम उसे कहती है कि क्या तुम मेरे साथ कहीं पर आना पसंद करोगे? वो कहता है कि हाँ क्यों नहीं। हमेशा ही चानयंग सुरिम को कंफर्ट कराता है, पर आज सुरिम की बारी थी। जैसे ही क्रूड प्ले का परफॉर्मेंस ख़त्म होता है तो सभी को पता लगता है कि चानयंग के साथ सुरिम भी गायब है, पर सुरिम ने हानग्योल को मैसेज करके ये बता दिया था कि वो अभी चानयंग के साथ है। सुरिम चानयंग को अपने घर पर लाई थी। वो ग्रैंडमा से कहती है कि आप खाना बनाने की तैयारी करें। थोड़ी देर के बाद ये लोग डिनर कर रहे थे। ग्रैंडमा उसे कहती है कि जब तुम पहली बार हानग्योल को घर पर लाई थी तो वो मुझे थोड़ा ठीक नहीं लगा, पर ये लड़का बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ऊपर से ये तो हानग्योल से काफ़ी ज़्यादा हैंडसम भी है। सुरिम कहती है कि ग्रैंडमा अब बस भी करिए, पर ग्रैंडमा वो चानयंग की तारीफ करते नहीं थकती। तभी ही वहाँ पर हानग्योल आता है। हानग्योल भी उनके साथ डिनर करने के लिए बैठ जाता है। चानयंग को यह बिल्कुल भी पसंद नहीं आया कि हानग्योल यहाँ पर आया है, पर वो इस बात को झेल लेता है। खाना खाने के बाद चानयंग सुरिम के कमरे को देख रहा था तो हानग्योल वहाँ पर आता है। चानयंग उसे कहता है कि आज तुमने ऑडियंस के सामने बजाया, तुम्हें कैसा लगा? यह फीलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। आज लोगों को पता लगेगा कि असली क्रूड प्ले कौन है। हानग्योल उसे कहता है कि चानयंग देखो तुम समझने की कोशिश करो, पर चानयंग लगता है कि अभी कुछ समझने की हालत में नहीं था।
वो सुरिम को गुड बाय कह के वहाँ से चला जाता है। सुरिम को लेने के लिए मैनेजर आई थी। मैनेजर उसे कहती है कि तुम यहाँ पर अपनी दादी से मिलने के लिए ऐसे नहीं आ सकती। मैनेजर सुरिम को लेकर चली जाती है। उसके जाने के बाद हानग्योल चानयंग को लेकर वापस आता है। चानयंग सबको बता देता है कि अब वो क्रूड प्ले से एक ब्रेक लेना चाहता है क्योंकि वो इतना टैलेंटेड नहीं है, उसे थोड़ा टाइम चाहिए ताकि वो अपनी स्किल को इम्प्रूव कर सके। अगले दिन ये बात सीईओ से जाकर वो कह देता है। सीईओ उसे कहते हैं कि माफ़ कर देना कि कल मैं तुम पर कुछ ज़्यादा ही चिल्ला गया, पर चानयंग उसने तो फैसला ले लिया था, वो सीईओ की बात को नहीं सुनता एंड वहाँ से चला जाता है। फिर वो सुरिम से मिलने के लिए जाता है। वो उसे कहता है कि कल तुम मुझे अपने घर पर ले गई तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। फिर वो थोड़ा सीरियस होकर कहता है कि पास्ट में जो कुछ भी हुआ एंड आगे जो कुछ भी होगा इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है। इतना कहते ही वो तो वहाँ से चला जाता है। सुरिम को तो कुछ भी समझ में नहीं आता कि ये कहना क्या चाहता है, पर तभी ही वो टीवी में न्यूज़ देखती है कि क्रूड प्ले से चानयंग ने एक ब्रेक लिया है। सुरिम को अब सब कुछ समझ में आ जाता है, पर चानयंग ने ब्रेक लिया है, इससे उसके फैंस काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो गए थे। सभी लोग सोशल मीडिया पर यह अफवाह फैला रहे थे कि चानयंग क्रूड प्ले से निकला तो इसमें कहीं ना कहीं सुरिम की गलती है, क्योंकि वो एक साथ दो लड़कों को फंसा रही है एंड ये बात चानयंग से देखी नहीं गई तो चानयंग यहाँ से चला गया। अब चानयंग के सारे फैंस सुरिम पर भड़क जाते हैं कि उसकी ही वजह से ये सब कुछ हुआ है। किसी ने तो यहाँ पर सुरिम को मारने की भी धमकी दे दी थी, इस वजह से सुरिम काफ़ी ज़्यादा परेशान थी। तो हानग्योल उसके पास आता है, वो कहता है कि तुम ठीक हो। वो कहती है कि मैं ठीक हूँ, अगर मैं ये कहूँगी तो ये सरासर झूठ होगा, मैं अभी ठीक नहीं हूँ, मुझे बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है। हानग्योल उसे कहता है कि चानयंग ने जाते टाइम तुमसे क्या कुछ कहा था? तो वो कहती है कि हाँ, उसने ये कहा कि जो कुछ भी होगा उसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। तो वो कहता है कि हाँ, चानयंग ने ठीक कहा, ये जो कुछ भी हो रहा है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, तो प्लीज़ ज़्यादा चिंता मत करो। आगे हानग्योल सिहियोन के पास चला जाता है। ये दोनों इसी टॉपिक पर बात कर रहे थे, तभी ही वहाँ पर यूना आ जाती है। यूना हानग्योल से कहती है कि अगर तुम्हें सुरिम का नाम क्लियर करवाना है तो तुम पब्लिक को ये बता दो कि मैं और तुम डेट कर रहे हैं। हानग्योल उसे मना कर देता है कि उसे यूना की मदद की कोई ज़रूरत नहीं है। सिहियोन उसे कहता है कि वाह यूना, तुम तो ऐसी सिचुएशन में भी हानग्योल का फ़ायदा उठाना चाहती हो, क्यों तुम उसके साथ फिर से आना चाहती हो? क्यों अब तुम्हें सीईओ के साथ मज़ा नहीं आ रहा? तो हानग्योल कहता है कि बस करो सिहियोन। वो उसे लेकर वहाँ से चला जाता है, पर हम देखते हैं कि सीईओ ने उन लोगों की सारी बात को सुन लिया था एंड ये जानकर उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वेल, एक प्रॉब्लम ख़त्म नहीं हुई थी कि दूसरी भी आ गई। क्रूड प्ले के बारे में लोग बुरी बुरी बातें करने लगते हैं क्योंकि उनके पास एक वीडियो था जिसमें सरासर दिखाया जा रहा था कि क्रूड प्ले अपना म्यूज़िक खुद नहीं बनाते, पर घोस्ट म्यूजिशियन को हायर करके बनवाते हैं। चानियंग को जब ये पता लगता है तो वो उसके पास आता है। चानियंग कहता है कि मैं तो अपना म्यूज़िक खुद बनाता हूँ, पर तुम तीनों का क्या? क्या तुम लोगों ने फिर से मुझे कोई धोखा दे दिया है? क्रूड प्ले के मेंबर कहते हैं कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना, हम काम में इतने बिजी थे कि हमने अपना म्यूज़िक किसी और के पास से बनवा लिया। लोगों के पास इसकी वीडियो भी थी तो लोग क्रूड प्ले को अब ट्रैश कह रहे थे। इससे हानग्योल काफ़ी ज़्यादा परेशान था। वो कहता है कि मैं उन लोगों की मदद करना चाहता हूँ पर मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा। तो सुरिम उसे संभालती है। फिर सीईओ इनकी एक मीटिंग बुलवाते हैं। वो उसे कहते हैं कि तुम्हें जनता को ये बताना है कि ये सारे म्यूज़िक तुम खुद ही बनाते हो और ये जो वीडियो है वो तो कोई फेक है। क्रूड प्ले का लीडर सिह्युन वो जनता से झूठ नहीं बोलना चाहता था, वो सबको सच बता देना चाहता था, पर सीईओ ने उसे झूठ बोलने को कहा है, इस वजह से वो काफ़ी परेशान था कि अब वो क्या करे। घर में बैठा हानग्योल भी यही सोच रहा था कि उसे लोगों को सच बता देना चाहिए, पर तभी ही सिह्युन का उसे कॉल आता है कि क्रूड प्ले का जो ड्रमर है इन हो, उसका कार एक्सीडेंट हो गया है। सो, इसी के साथ ये वाला पार्ट होता है यहीं पर ही ख़त्म। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो उसे लाइक करो और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ उसे SCRIBE करते जाओ। Thank you for watching.